हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बहुत अच्छी अच्छी खबरें लाया हूँ और कुछ जानकारियाँ भी लाया हूँ जो आप लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले हम बात करेंगे छियासठवीं BPSC के विज्ञापन के, पैंसठवीं BPSC Mains के एग्ज़ाम के और आपको चौंसठवीं BPSC के interview के जो खबरें आ रही है उसमें छियासठवीं BPSC का विज्ञापन का डिले होने का कारण है कि आपको एक दो जगह से रोस्टर क्लियरेंस नहीं हुए हैं, पोस्टों की अभी तक आई नहीं है, इसके कारण थोड़ी सी डिले हो रही है, वेट किया जा रहा है। लेकिन मैक्सिमम जो है आपको एक सप्ताह तक है जो कि आपको वेट करना पड़ सकता है। उसके अंदर है जो कि आपको विज्ञापन है जो कि आपको आ जाएगा। इसमें कोई संशय नहीं है कि अब ये नहीं आएगा या इसे ये हवा है, लेकिन आपको विज्ञापन एक सप्ताह के अंदर है जो कि आ जाएगा मैक्सिमम। तो ये अच्छी खबर। और सीटों की संख्या लगभग वही रहेगी, एक हज़ार से ग्यारह सौ जो है वो रहेगी। तो आप लोग जो कि छियासठवीं BPSC की जो तैयारी कर रहे हैं, जो सेट प्रैक्टिस करना चाहते हैं, वो मेरे सेट की पाँच सेट प्रैक्टिस जो कि छियासठवीं BPSC स्पेशल उसी पैटर्न पर। ऐसा नहीं कि मैं आपको बहुत आसान क्वेश्चन दे दूं और आप लोगों को जिस तरह से लोगों को बूढ़ बनाया जाता है या मूर्ख बनाया जाता है एक सौ तीस नंबर लाने का या पचहत्तर नंबर, इतने कड़े क्वेश्चन, मैं एकदम ऐसा प्रश्न डाल रहा हूँ सेट में कि आप नब्बे से सौ, सौ से एक सौ पाँच ही ला सकते हैं अगर अच्छे कैंडिडेट हैं तो। तो उसी अनुसार मैं आप उसको बना सकते हैं। उसके बाद आते हैं जो बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे हैं चौंसठवीं interview का, क्योंकि चौंसठवीं interview में संख्या काफ़ी ज़्यादा है, इतनी सी सीटें निकट भविष्य में आई भी नहीं थी BPSC की। तो ये चौंसठवीं जो आपको सितंबर के सेकेंड वीक में है जो कि आपको हो सकती है, आप लोग तैयार रहें इसके लिए, और क्योंकि बहुत ज़्यादा डिले नहीं होगा। तो सितंबर सेकेंड वीक में आपकी interview, आप कह सकते हैं कि interview कहाँ से होगी, तो interview चल रही है BSSC की, लैब टेक्नीशियन की चल रही है। फिर आगे, आगे आज भी अपडेट आया है कि कुछ की BSSC फिर से, मतलब interview पहले भी चल रही थी, कोरोना पीरियड में भी इंजीनियरिंग की चली थी, और interview में कोई संशय अब नहीं है। आपको सेकेंड वीक में संभावना है कि आपको interview जो कि हो जाएगा। तो आप लोग जो लोग तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि इस समय जो ऑफलाइन कोचिंग बंद होने, बहुत सारे लोग क्योंकि ऑफलाइन कोचिंग करते हैं, लेकिन ऑफलाइन के बजाय अब बहुत सारे जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है वो ऑनलाइन ही interview चल रहे हैं, तो उसका भी आप लाभ कहीं ना कहीं से उठा सकते हैं। उसके बाद है आपको पैंसठवीं BPSC Mains भी आपको, क्योंकि interview है, ए प्री का एग्जाम है यूपीएससी का चार अक्टूबर को, तो मानकर चला जाए कि ये आपको बाद में ही होगी परीक्षा, तो मतलब अक्टूबर में होगी। पैंसठवीं BPSC Mains जो है आपको अब अक्टूबर में संभावना है। और तो ये रही आपको BPSC की। BSSC की कुछ अपडेट जो है उसको बताऊंगा, लेकिन पहले ये जो है तीस हज़ार सेकेंडरी प्लस टू शिक्षकों की बहाली अटकी। तो राज्य में तीस हज़ार बीस माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों की नियुक्ति अटक गई है। पटना उच्च न्यायालय द्वारा पारित एक आदेश के अनुपालन में शिक्षा विभाग ने मंगलवार को राज्य के उच्च माध्यमिक विद्यालयों में माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद पर छठे चरण के शिक्षकों की नियोजन की कार्रवाई एवं प्रक्रिया को तत्काल प्रभाव से स्थगित करने की अधिसूचना है जो कि जारी की है। उल्लेखनीय है कि 25 अगस्त एवं 26 अगस्त को नगर नियोजन इकाइयों के माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक पदों के चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिए जाने थे। इसी प्रकार जिला परिषद नियोजन इकाइयों के माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक पदों चयनित अभ्यर्थियों को 27 अगस्त एवं 28 अगस्त को नियुक्ति पत्र दिए जाने थे। इसके मुताबिक नगर निकाय एवं जिला नियोजन इकाइयों के माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक पदों के चयनित अभ्यर्थियों की काउंसलिंग जिला स्तर पर होनी थी। अनुमोदित मेधा सूची एवं रोस्टर बिंदु के आधार पर चयनित अभ्यर्थियों की सूची का प्रकाशन बाईस अगस्त तक होना था। मतलब क्या है कि आपको छठे चरण की जो नियोजन की कार्रवाई है जो कि और प्रक्रिया जो है आपको अब स्थगित कर दी थी। ये पच्चीस छब्बीस अगस्त को होना था और बाईस अगस्त को होना था, सत्ताईस मतलब इधर प्रक्रिया, लेकिन इस प्रक्रिया को रोक दिया गया। तो कहीं ना कहीं जो लोग इसकी जल्द की उम्मीद कर रहे थे कि जल्द से जल्द नियोजन प्रक्रिया कंप्लीट होगी और ज्वाइनिंग होगी, तो उनको लिए एक बड़ा झटका है। खासकर तीस हज़ार सेकेंडरी प्लस टू शिक्षकों की बहाली जो इंतज़ार कर रहे थे उन अभ्यर्थियों के लिए। उसके बाद आते हैं आपको BSSC की आपको क्या अपडेट है उसके बारे में। तो ये, ये दो नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। 26 को होगी फार्मासिस्ट की काउंसलिंग, BSSC 26 को फार्मासिस्ट की और 27 व 28 अगस्त को सैनिटरी इंस्पेक्टर की काउंसलिंग आयोजित करेगा। 7 अगस्त को आयोग द्वारा प्रकाशित सूची में चयनित सभी 25 उम्मीदवारों को अभिलेखों और प्रमाण पत्रों की मूल और 3 कॉपी सह अभिप्रमाणित छायाप्रति के साथ आयोग कार्यालय में दो पर 12 बजे से काउंसलिंग के लिए बुलाया गया। सैनिटरी इंस्पेक्टर काउंसलिंग सुबह 10 बजे शुरू होगी। इससे पहले दिन 27 अगस्त को दो पालियों 70 अभ्यर्थियों और दूसरे दिन 28 अगस्त को दो पालियों में 60 अभ्यर्थियों की काउंसलिंग आयोजित होगी। तो इसका मतलब है कि आपको साफ है कि BSSC है जो कि कहीं ना कहीं है जो कि कार्रवाई कर रहा है और जल्दी ही कर रहा है आपको कि, और इससे फ़ायदा ये है कि जो स्टेनो का रिजल्ट है और जो अन्य रिजल्ट है, छोटी छोटी रिजल्ट है जो BSSC है जो कि निकालने की है, जो कि कार्रवाई है जो कि कर रहा है, और इससे जो कि आप उम्मीद रख सकते हैं कि BSSC वर्क है जो कि अच्छी ढंग से कर रहा है। और क्या है, आपको नहीं होगी तेईस को उर्दू अनुवादक की परीक्षा, तेईस अगस्त को उर्दू अनुवादक की परीक्षा आयोजित नहीं होगी। आयोग के एक अधिकारी के अनुसार लॉकडाउन का लगातार बढ़ना इसकी मूल वजह है। लॉकडाउन खत्म होने के बाद ही अब नई तिथि के जारी होने की संभावना। इसी तरह तीस अगस्त को घोषित सहायक उर्दू अनुवादक की परीक्षा टलने की संभावना, क्योंकि उसके बारे में अब तक न तो आयोग की वेबसाइट पर कोई सूचना दी गई, नहीं अभ्यर्थियों के ई प्रवेश पत्र को डाउनलोड किया गया है। तो ये BSSC की अपडेट है। अब आप लोग करेंगे BSSC inter level mains कब होगा, तो ये है जो कि आपको अक्टूबर में ही हो सकता है। और क्योंकि मैं आगे बताऊंगा कि अक्टूबर में परीक्षाएं कब, आचार संहिता है जो कि और इलेक्शन कब होगा इसके बारे में, इसलिए अक्टूबर में संभावना रख सकते हैं, सितंबर में नहीं होगी आपकी। अब B S S C inter level mains और B S S C C G L three के विज्ञापन की जो बात कर रहे थे, तो मैं जो छात्र सब फ़ोन किए थे तो वहाँ जो फ़ोन उठा उसके अनुसार है इलेक्शन के पहले जो कि आपका विज्ञापन आ सकता है, इसलिए इसमें घबराने की बात नहीं है कि नहीं आएगी, वो भी इलेक्शन के पहले जो कि आपको आ जाएगी। तो ये है जो BSSC की है जो कि अपडेट हो गया। अब आते हैं दूसरी जो खबर है, अक्टूबर में जारी हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। छात्र कह सकते हैं इलेक्शन से मुझे क्या है, मुझे तो ज़्यादा से ज़्यादा वोट देना है, और क्योंकि मतलब है इलेक्शन कब होगी और उससे, क्योंकि विज्ञापनों पर सबसे ज़्यादा असर होना, परीक्षाओं पर तो असर पड़ना ही, साथ साथ विज्ञापन की कोई बड़ी वैकेंसियाँ जो हैं आपको बिहार सिपाही, B S S C C G L three, B S S C inter level में सेकेंड, तो ये विज्ञापनें बड़ी बड़ी अभी आनी बाकी है। तो कोरोना संक्रमण के कारण बिहार विधानसभा चुनाव इस बार पाँच के बजाय एक या दो चरण में, निर्वाचन आयोग इसी संभावना के साथ अपनी तैयारी जुटा हुआ है। संभव है कि सितंबर के बजाय अक्टूबर में आयोग चुनाव की अधिसूचना जारी करे। तो इसका मतलब क्या हो गया, जैसे मैंने बताया था कि पंद्रह सोलह सितंबर को है जो कि हो सकता था कि आपको आचार संहिता लागू हो जाए, तो मतलब उसके पहले B S S C C G L three का विज्ञापन या B S S C inter level mains का या बिहार सिपाही का विज्ञापन या BPSC तो हालांकि आ रही है, मान लीजिए डिले होती है तो अलग बात है, लेकिन आपको पंद्रह, लेकिन ये क्या होगा सितंबर पूरा है जो कि आपको हो सकता है आचार संहिता ना लगे, तो ना लगे तो फ़ायदा क्या होगा आपको कि अगर आप सितंबर लास्ट तक है जो कि आपकी वैकेंसियाँ हैं, जो कि बड़ी बड़ी वैकेंसियाँ हैं या छोटी वैकेंसियाँ जो आनी है वो आ सकती है। और सबसे महत्वपूर्ण है B S S C C G L three का विज्ञापन, क्योंकि उस पर लोगों को संशय हो गया, लेकिन संशय करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सीटों की संख्या कमी और अधिक आ सकती है, लेकिन आनी ज़रूर है, ये मैंने पहले भी कहा था। दरअसल निर्वाचन आयोग का आकलन है कि नवंबर तक बिहार में कोरोना का प्रभाव काफ़ी कम हो, ऐसे में आयोग के लिए तमाम एहतियात के साथ चुनाव कराना ज़्यादा मतलब इलेक्शन कब होगी आपको नवंबर में होगी, अक्टूबर में भी संभावना कम लग रही। फिल वक्त आयोग ने कोरोना से बचाव के लिए मुकम्मल इंतजाम के लिए तमाम विकल्पों पर विचार कर रहा है। इस बीच राजनीतिक दलों के साथ चुनाव आयोग के सामने ढेरों चुनौतियां। अहम यह है कि दोनों के पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है। इस बीच असुरक्षित सुरक्षित मतदान के सारे विकल्पों पर विचार कर दिया जा रहा है। कंटेनमेंट जोन में वोटिंग बड़ी चुनौती होगी। तो मतलब साफ है कि आपको नवंबर में है जो कि चुनाव होगा और सितंबर में जो पहले संभावना जताई जा रही थी कि आपको आचार संहिता लागू हो जाएगा, तो वो अक्टूबर के प्रथम वीक में जारी हो सकता है। मतलब सितंबर तक है जो कि आपको लास्ट सितंबर तक वैकेंसी आ सकती है। और आचार संहिता लगने का ये मतलब ये नहीं होता कि आपकी परीक्षाएं नहीं होगी, परीक्षाएं आराम से हो सकती है, तो इसलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और दरोगा की जो सत्ताईस सितंबर की चर्चाएं उसमें भी हो सकती है, और नहीं तो फिर डेट अक्टूबर में भी ये परीक्षाएं जा सकती। तो हालात के जो दरोगा मुख्य परीक्षा है उसका तो मतलब अक्टूबर में भी परीक्षाएं आपकी हो सकती है।
उसके बाद डीएलएड के फॉर्म है जो कि 19 से 25 तक होंगे जमा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति डीएलएड का परीक्षा फॉर्म जमा करने की तिथि विस्तारित कर दी है। अब 19 से 25 अगस्त तक डीएलएड के परीक्षा फॉर्म जमा किए जाएँगे। इस अवधि में सत्र 2019-21 प्रथम वर्ष एवं 2008-20 के द्वितीय वर्ष के ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म विलंब शुल्क के साथ जमा किए जाएँगे। इस अवधि में जो परीक्षा फॉर्म जमा किए जाएँगे उसके डमी प्रवेश पत्र है जो आगामी सत्ताईस से उनतीस अगस्त तक समिति की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। जेईई मेंस का है जो कि जो लोग जेईई मेंस देना चाहते हैं उनका एडमिट कार्ड है जो कि जारी हो गया है। एडमिट कार्ड के पेज तीन और चार पर जो कि एडवाइजरी जो कि जारी कर दिया गया है। और तो जेईई मेंस है जो कि एनटीए ने, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने जे जेईई मेंस के एडमिट कार्ड है जो कि जारी कर दिया। एडमिट कार्ड है जो कि G main N T A dot N I C dot in पर जाकर है जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस बार देश में लगभग आठ लाख अंठावन हज़ार दो सौ तिहत्तर परीक्षार्थी शामिल होंगे। परीक्षा एक से छः सितंबर तक ऑनलाइन आयोजित होगी। परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। बी बी टेक देश भर के 605 केंद्रों पर तथा बी आर्क व बी प्लानिंग के चार सौ नवासी परीक्षा केंद्र है जो कि बनाए गए हैं। चार पेज का एडमिट कार्ड है जो कि दिया गया है। इसमें कोविड नाइन्टीन के बारे में एडवाइजरी जो कि जारी किया गया है। लॉकडाउन में स्टूडेंट कैसे पहुंचेंगे सेंटर, ये गार्जियन को काफ़ी टेंशन है। इस परीक्षा में अगर पहुँचते छः सितंबर तक लॉकडाउन बढ़ गया, फिर भी जो कि परीक्षाएँ जो कि होगी। और बिहार के प्रमुख शहरों में कहाँ कहाँ होगी, भागलपुर, पटना, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, आरा, गया, पूर्णिया आदि सेंटर बनाए गए हैं। बस नहीं चलने से सेंटर अभी से सोच रहे हैं। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म में बताना होगा कि बुखार है कि नहीं है। तो आपको चौदह दिन से बुखार, खांसी अन्य दिक्कत नहीं, साथ ही कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव केस वालों के क्लोज में संपर्क में नहीं आए हैं। तो ये सब है जो कि आपको डिटेल है जो कि आपको भरना होगा। छात्र अपने साथ है जो कि फ़ोटो चिपकी चिपकाना, इसके अलावा पेरेंट का हस्ताक्षर भी करना पड़ेगा। तो आपको लगभग है जो कि मैंने सारा है जो कि न्यूज़ आज की जो है बता दिया है। और उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल नेगेटिव ना हो। बहुत सारे लोग बहुत निराश हो जाते हैं कि अब विज्ञापन क्या आएगा, तो विज्ञापन आएगी। अच्छी खबर यह है कि पूरी सितंबर तक है जो कि आपकी विज्ञापन आएगी। और सितंबर में अगर परीक्षाएँ नहीं तो अक्टूबर में परीक्षाएँ जो कि होने की संभावना बनी रहेगी, क्योंकि इलेक्शन थोड़ा सा डिले हुआ तो आपकी उम्मीद है जो कि थोड़ी सी बढ़ गई है। विज्ञापन से लेकर परीक्षाओं की आपको सितंबर के बजाय अक्टूबर में भी हो सकती है, इसलिए घबराने की कोई बात नहीं। चाहे बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा के हों या ई एस I के हों या B S S C inter level mains के हों, तो आप लोग उम्मीद रहे, खुश रहे और खुशी के मतलब मनोबल, ऊँची मनोबल के साथ है जो कि तैयारी करें। कभी भी अपने पर ना ले कि ये सिर्फ मेरे लिए ही बुरा हुआ है, जब ये आप सोचने लगते हैं कि सिर्फ मेरे लिए ही कोरोना आया है, तब तब आप नेगेटिव में चले जाते हैं। अगर ये सोचिए कि पूरी दुनिया परेशान है और तो आप है जो कि फिर सोचेंगे कि फिर मैं भी उसमें स्ट्रगल कर रहा हूँ, तब आपको लगेगा कि नहीं ये सभी लोग, तब आपको टेंशन कम होगा। जैसे ही सोचेंगे सिर्फ मेरे लिए ही बना है तो फिर आपको टेंशन शुरू हो जाएगी, रोज़गार नहीं मिलेंगे तो वैकेंसी नहीं आएगी, तो परीक्षाएँ नहीं होगी, तो फिर कैसे होगा। तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। तो इसी के साथ धन्यवाद।